नमस्कार आप सभी लोगों को, मैं ऋषभ झा और आप देख रहे हैं मिथिला देखो। मिथिला एक बहुत बड़ा देश था जिनके राजा जनक थे और उनकी पुत्री बेटी सीता, वैदेही, मैथिली और उर्मिला थी, जिन्हें सीता को हम वैदेही और मैथिली कहते हैं। मैथिली से मिथिला बना जहां हम लोग रहते हैं। जनक विदेह एक प्राचीन राजा थे जो मिथिला में स्थित थे। इनको सिरध्वज भी कहा जाता था। इनकी दो पुत्रियां हैं, सीता और उर्मिला, जिनके विवाह राम और लक्ष्मण से हुआ। उनके पास एक शिव धनुष था जिनकी वो पूजा किया करते थे। राजा जनक के गुरु अष्टावक्र थे। मैं बताना चाहूँगा यहाँ पे राजा जनक को भौतिक संपत्ति से मोह नहीं था। वो खुद को सांसारिक भ्रम से मुक्त मानते थे। नेपाल के जनकपुर शहर का नाम उनके और उनकी बेटी के लिए सीता के लिए रखा गया। मिथिला जो कि गंडक नदी के पूर्व में, महानंदा के पश्चिम में और गंगा के उत्तर में और हिमालय के पश्चिम में स्थित है। राजा जनक के पिता का नाम हरोशोमा था। राजा जनक जैसा राजा आपको अभी तक दूसरा नहीं मिलेगा जिस तरह के ये राजा थे। एक बहुत ही सुंदर घटना है, मैं इसके साथ इसको जोड़ना चाहूँगा। राजा जनक यज्ञ कवलकी ऋषि के साथ बैठे हुए थे। आपस में दोनों की बात चल रही थी। राजा जनक यज्ञ कवलकी जी से कहते हैं कि आदमी किस की रोशनी से देखता है? ऋषि ने कहा आदमी सूरज की रोशनी से देखता है। तो इस पे राजा जनक कहते हैं अगर सूरज अस्त हो तो इंसान किसकी रोशनी से देखेगा? जिस पे ऋषि कहते हैं आदमी चांद की रोशनी से देखेगा। इस पे राजा जनक का कहना था अगर अंधेरा हो और अमावस्या की रात हो फिर आदमी किसकी रोशनी से देखेगा? तो उन्होंने कहा आदमी अपनी आवाज़ की दृष्टि से देखेगा। आवाज़ से दिखाई तो नहीं देगा परंतु उन्हें मालूम चल जाएगा कि उन्हें जाना कहाँ है और आवाज़ कहाँ से आ रही है। उस पे राजा जनक का कहना था कि अगर ना सूरज हो, ना चांद हो, ना आवाज़ हो तो फिर इंसान किसकी दृष्टि से देखेगा?
उस पे ऋषि ने बोला कि आदमी फिर अपनी आत्मा की दृष्टि से देखेगा। जो आत्मा के दृष्टि से देखता है या देखना चाहिए, जब आपको कहीं से कुछ भी आवाज़ ना सुनाई दे, ना कुछ दिखाई दे, तो अपने आत्मा की आवाज़ को सुने और आगे बढ़ें। राजा जनक की मृत्यु जो कि एक श्राप के कारण हुआ। एक दिन राजा जनक जब जागे, उनके ऊपर कोई श्राप देने की सजा थी। उन्होंने अपनी शारीरिक स्थिति को छोड़ दिया और श्राप के कारण उनकी मृत्यु होगी। आप देख रहे थे मिथिला देखो। फिर हमारे फेसबुक पेज को फॉलो करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।